इस मॉड्यूल में हम Protozoan taxonomy यानी Protozoan taxonomy में phylum, sub phylum, super classes protozoa के लेवल पर डिस्कस करेंगे। प्रोटोजोआन्स जो हैं इनको हम सेवन फाइलम के अंदर डिवाइड करते हैं। Phylum Sarcomastigophora, phylum Labyrinthomorpha, phylum Apicomplexa, phylum Microspora, phylum Acestophora, phylum Myxozoa and phylum Ciliophora. अब हर फाइलम के इंपॉर्टेंट करेक्टरिस्टिक फीचर्स जो हैं उनके बारे में हम डिस्कस कर लेते हैं। सार्कोमेस्टिगोफोरा, इसके अंदर प्रोटिस्ट हैं यानी सिंगल टाइप का न्यूक्लियस मौजूद है और लोकोमोशन के लिए फ्लैजेलम, फ्लैजेला, सूडोपोडिया या दोनों मौजूद हैं। अब इसके अंदर रिप्रोडक्शन भी सेक्सुअल एसेक्सुअल दोनों तरीक़ों से होगी। दूसरा है फाइलम मैस्टिगोफोरा। फाइलम मैस्टिगोफोरा के अंदर ऑटोट्रॉफिक मोड ऑफ न्यूट्रिशन भी हो सकता है, हेट्रोट्रॉफिक, सेप्रोट्रॉफिक, और इसके अंदर जो क्लासेस हैं वो हैं जूफ्लैजिलेट्स और फाइटोफ्लैजिलेट्स। यहाँ से आप इसकी एग्जांपल्स देख सकते हैं, ट्राइपेनोसोमा, गाइडिया, ट्राइकोमोनस, ये सारे जो पैरासाइट्स हैं they belong to this sub phylum. फिर है फाइटोमेस्टिगोफोरा, इनके अंदर मोस्टली क्लोरोप्लास्ट जो है वो मौजूद होगा। यूग्लिना, वॉल्वॉक्स, क्लेमाइडोमोनस इसकी मिसालें हैं। जूमेस्टिगोफोरा, इसके अंदर क्लोरोप्लास्ट मौजूद नहीं होगा। इसके बाद है सब फाइलम सार्कोडीना। सार्कोडीना के अंदर मोस्टली जो अमीबॉइड मोड ऑफ लोकोमोशन है वो होगा और अमीबा जो है इसके अंदर एक्सीलेंट एग्जाम्पल है। फिर है रिजोपोडा। रिजोपोडा के अंदर जो डिस्टिंक्ट सूडोपोडिया मौजूद नहीं होंगे बल्कि लोबोपोडिया और फाइलोपोडिया होंगे। इसमें अमीबा, एंट अमीबा, डाइफ्लूगिया कॉमन एनिमल्स की एग्जाम्पल हैं। फिर है सुपर क्लास एक्टिनोपोडा। ये एनिमल्स स्फेरिकल भी हो सकते हैं, प्लैंकटोनिक भी हो सकते हैं, एक्सोपोडिया भी हैं and they are also supported by the microtubules. Protozoa and amoeba excellent examples showing this protozoan taxonomy. फिर है मेरीन रेडियोलेरियंस, इनके अंदर सिलीशियस टेस्ट मौजूद हैं। फिर हैं fresh water heliozoans, almost 3000 इसकी स्पीशीज़ हैं। इनमें सब फाइलम ओपेलिनेटा के अंदर एनिमल्स सिलेंड्रिकल हैं, they will be covered with cilia. Opalina जो है this is common example of this sub phylum. Phylum Labyrinthomorpha, इसके अंदर स्पिंडल शेप या स्फेरिकल एंडोप्लाज्मिक नेटवर्क मौजूद है। लेब्रिंथो Labyrinthula, this is an excellent example और ये एनिमल ज़्यादातर मेरीन।
फाइलम एपिकॉम्प्लेक्सा, ये पैरासिटिक एनिमल्स हैं। सीलिया, फ्लेजेला, जो भी पैरासिटिक होगा इसके अंदर लोकोमोटरी ऑर्गेनेल्स मौजूद नहीं होंगे। इसके अंदर जो है कॉक्सिनेडियन fifty five thousand fifty five hundred species इसकी है। टॉक्सोप्लाज्मा पैरासाइट्स जो हैं they are normally present in this sub class of protozoa. फिर है माइक्रोस्पोरा, नाम से अंडरस्टूड है कि microscopic unicellular spore like animals हैं, इसके अंदर इंट्रासेलुलर पैरासाइट्स हैं और ये जो है एनिमल्स के मेजर ग्रुप्स के अंदर ज़्यादातर इनकी presence as a parasite evident. फिर है एसिटोस्पोरा, ये भी मल्टीसेलुलर स्पोर्स लाइक है, ये ज़्यादातर Invertebrates के अंदर पैरासाइट्स हैं। फाइलम मिक्सोजोआ, ये स्पोर्स जो हैं स्पोर शेप्ड हैं, ज़्यादातर मल्टीसेलुलर ओरिजिन के हैं। They are all parasite, fresh water, marine दोनों तरह की हैबिटेट के अंदर हमें ये पैरासाइट्स मिलेंगे। फिर है फाइलम सीलियोफोरा, इसके अंदर वो प्रोटोजोआ मौजूद है जिनके अंदर सिंपल या compound like cilia life history की किसी भी स्टेज के अंदर डेवलप होंगे। यानी आहिस्ता आहिस्ता अब अगर देखें प्रोटोजोन्स के अंदर पैरासिटिक से जो है नॉन पैरासिटिक लाइफस्टाइल की ओरिजिनेशन हो रही है और नॉर्मली उसमें सिलियोफोरा के अंदर जो है फ्रेशली या आप कह लें नॉन पैरासिटिक लाइफस्टाइल जो है वो इंडिपेंडेंट ऑर्गेनिजम्स की ओरिजिनेशन यहाँ पे स्टार्ट है। इसमें एग्जांपल है पैरामीशियम, वॉर्टिसला, बैलेंटीडियम, स्टेंटर। इसमें आप देखें पैरामीशियम, स्टेंटर, एंटोडीनियम और निक्टोथीरस ओव्यूलिस कॉमन एनिमल्स हैं जो आहिस्ता आहिस्ता फ्रेश वाटर के अंदर इंडिपेंडेंट लाइफ ओरिजिन का आगाज़ करते हुए नज़र आएंगे।